घर पे बनाएँगे बहुत ही टेस्टी देसी स्टाइल में protein shake. ये फाइबर protein से भरा होता है। इसमें खास बात ये रहती है कि इसमें ग्लूटेन बिल्कुल भी नहीं रहता। तो hello friend, welcome back to Dhanu R kitchen. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे हैं। तो चलिए इस आसान सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। गर्मियाँ शुरू हो गई तो मार्केट में आम भी आना शुरू हो जाए। तो आज की इस protein shake को हम आम से बनाएँगे। तो सबसे पहले एक आम को हम लेके इसे चाकू की सहायता से अच्छे से छील लेंगे। आम को छीलने के बाद इसका हम सारा पल्प निकाल लेंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और मेरी वीडियो को देख रहे हैं, आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। आज के protein shake की खास बात यह है कि ये बहुत ही टेस्टी होता है और बनाना भी इसे बहुत ज़्यादा आसान होता है। अगर आप वर्कआउट वगैरह करते हैं तो पोस्ट वर्कआउट के बाद इसे अगर आप कंज्यूम करते हैं तो ये आपको इंस्टेंट एनर्जी देता है। इसे आप मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट के रूप में भी ले सकते हैं, ये आपको पूरे दिन एनर्जी देता रहेगा। यहाँ पे आम का सारा पल्प मैंने निकाल लिया। तो अब हम लेंगे एक जार और इसमें एक ग्लास के करीब हम डालेंगे दूध। दूध को पहले मैंने गर्म कर लिया, उसके बाद इसे ठंडा कर लिया। तो अब सारे पल्प को जो मैंने कट करके डाला था उसमें डाल लेंगे। अब इसमें डालेंगे सत्तू दो से तीन चम्मच। सत्तू हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, ये हमें इंस्टेंट एनर्जी देता है, ये फाइबर रिच होता है। अब हम इसमें डालेंगे फ्लेवर के लिए आधा चम्मच कोकोआ पाउडर, इससे अच्छा सा कलर आएगा, साथ ही इसका फ्लेवर भी चेंज होगा। तो इसमें आप मीठे के लिए मैंने यहाँ पे दो चम्मच के करीब गुड़ ऐड किया है, साथ में एक चम्मच यहाँ डालेंगे पीनट्स बटर डाल के अब इसमें जार में लगा लेंगे ढक्कन और इसे अच्छे से हम ग्राइंड कर लेंगे। मीठे के लिए यहाँ पे मैंने गुड़ का यूज़ किया है, आप इसकी जगह चीनी का यूज़ कर सकते हैं। अगर आप वेट लॉस कर रहे हैं तो इस तो कोशिश करिए कि इसे आप अवॉइड करें, आप इसे ऐसे ही पी सकते हैं। लीजिए यहाँ पे इसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। तो अब चलते हैं हम सर्विंग के प्रोसेस में। तो यहाँ मैंने एक ग्लास लिया है, अब गिलास में हम ऊपर तक इसे अच्छे से सर्व कर लेंगे। आप इसे चाहें तो थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख लें और ठंडा ठंडा इसे सर्व करें। अगर आप तुरंत पीना चाहते हैं तो इसमें थोड़े से आइस क्यूब डालें। इसके बाद इसमें छोटे कटे हुए आम के पीसेस डाल दें। साथ ही अपने मनपसंद अनुसार इसमें ड्राई फ्रूट्स कट करके डाल दें और इसे ठंडा ठंडा सर्व करें। अब मार्केट वाले protein shake बिना बंद करें, इसे एक बार घर पे ज़रूर ट्राई। कैसी बनी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर।